Welcome to my channel. मेरे चैनल Shikha's Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर आपके लिए बिल्कुल नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं उस रेसिपी को।
दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ, यदि आपके घुटनों में दर्द रहता है, कमर दर्द रहता है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है, तो उसके लिए आज मैं आपको बहुत ही आसान घरेलू उपाय बता रही हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है चना, जो कि बहुत ही सस्ता आता है, मात्र पाँच रुपये में ढेर सारा ये चना आ जाता है। इस चने का यदि आप सेवन करेंगे तो आपकी कमर का दर्द, गर्दन का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, घुटनों के दर्द से आपको राहत मिलेगी। आप कुछ दिन इसे लेकर देखें, आप खुद देखेंगे कि आपके शरीर में फुर्ती बनेगी और हर तरह का जो जॉइंट पेन होता है उससे आपको आराम मिलेगा। तो शरीर की हड्डियों के, मांसपेशियों के दर्द को दूर करने का बहुत ही आसान घरेलू उपाय आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और ये उपाय सभी कर सकते हैं दोस्तों, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों। शरीर में कैल्शियम की कमी किसी भी उम्र में हो सकती है और कैल्शियम की कमी से बहुत सारी हमें बीमारियां घेर लेती हैं। कैल्शियम का सबसे बड़ा स्रोत, जैसे कि पहले मैंने आपको दिखाया चना, दूसरा जो कि भरपूर मात्रा में जिसमें कैल्शियम होता है वह है तिल। तो यहाँ पर मैंने सफ़ेद वाला तिल लिया है, तिल जिसे कि हम सीसम सीड कहते हैं। दोनों ही इंग्रेडिएंट्स दोस्तों बहुत ही सस्ते हैं, पाँच रुपए में भी आपको ढेर सारी तिल मिल जाएगी। वैसे ही चने बहुत सस्ते आते हैं, तो एक साधारण इंसान भी इस चीज़ को ले सकता है। बिना पैसा खर्च किए हुए ही हम अपने जो हड्डियों का दर्द है उससे राहत पा सकते हैं। तो आपको रोस्ट दोस्तों इसके लिए तिल को हल्का सा सेक लेना है, ड्राई रोस्ट करना है दोस्तों, घी तेल में सेकने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैंने तिल को ऐसे सूखा ही कढ़ाई में सेक लिया था। आप चाहें तो तिल के पाउडर को थोड़ा ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं। तो ये देखिए खलबत्ते में तिल को डाल लिया है और बढ़िया अच्छा इसे कूट लेना है। मोटा मोटा कूटेंगे तो भी ठीक है, क्योंकि तिल अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है, सिक चुका है। या फिर आप यदि ज़्यादा तिल का पाउडर बना रहे हैं दोस्तों तो ग्राइंडिंग जार में डालें और बढ़िया अच्छा इसे ग्राइंड करके इसका पाउडर बना सकते हैं। तिल में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है। साथ ही साथ जो तिल होता है, यदि एक चम्मच तिल खाएंगे तो 100 मिलीग्राम कैल्शियम आपके शरीर को मिलेगा। तिल में बहुत ही खास एमिनो एसिड होते हैं दोस्तों, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होते हैं। तिल को आपको दो तरह से आप ले सकते हैं दोस्तों, दूध में भी ले सकते हैं या फिर कुछ नहीं तो आप इसे गर्म पानी के साथ लें। तो पानी को मैंने अच्छा थोड़ा गर्म ही कर लिया है। गर्म पानी के साथ आपको एक चम्मच तिल का पाउडर लेना है। तिल को दोस्तों मैंने यहाँ पर मोटा-मोटा ही क्रश किया, आप चाहें तो एकदम फाइन पाउडर भी बना सकते हैं। और तिल में यदि आपको ऐसे खाना अच्छा नहीं लग रहा तो थोड़ी सी मिश्री डालें। मीठे के लिए कभी भी शक्कर का इस्तेमाल ना करें दोस्तों, हमेशा गुड़ का इस्तेमाल करें या फिर मिश्री, जिसे कि हम शुगर कैंडी भी कहते हैं। तो छोटा सा मिश्री का टुकड़ा है, उसे क्रश कर लिया है। तो एक तरीका तो ये हो गया कि आप एक चम्मच तिल का पाउडर और गर्म पानी लें या फिर दूध के साथ एक चम्मच तिल का पाउडर लें।
दूसरा तरीका भी मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ दोस्तों, इससे आपके शरीर में कैल्शियम बिल्कुल भी कम होने नहीं पाएगा। तो यहाँ पर मैंने फूटे हुए जो चने आते हैं ना दोस्तों, चने जिसमें कि हाई क्वालिटी में बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम होता है दोस्तों, कैल्शियम से भरपूर है, आयरन और बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन होते हैं चने में, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो सूखा चना आपको नहीं खाना है दोस्तों, दो बड़े चम्मच आपको चना लेना है, आप चार चम्मच भी खा सकते हैं, ये चना नुकसान नहीं करता है। साथ में आपको लेना है गुड़। जी हाँ दोस्तों, गुड़ जिस जो कि बहुत ही लाभकारी है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, हमारे दिमाग के लिए, हमारे ब्रेन के लिए बहुत ही गुणकारी है गुड़। गुड़ में बहुत ज़्यादा मात्रा में आयरन होता है जो कि हम है, और हमारी आंखों के लिए भी गुड़ बहुत अच्छा है, तो गुड़ का सेवन करें। तो दोस्तों जब भी शाम के समय आपको बहुत ज़ोर से यदि भूख लगती है तो आपको तीन या चार चम्मच चने लेना है, साथ साथ में आप गुड़ भी चबाते जाएं, चना और गुड़ ये खाते जाएं, और साथ में एक गिलास हल्का गुनगुना दूध लें, गर्म दूध भी आप ले सकते हैं। कुछ दिन लेके देखें, हड्डियों के दर्द, बदन दर्द से आपको राहत मिलेगी।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा।